कुशीनगर और महाराजगंज जनपद को बांटने वाली सीमा के बीच स्थित बहने वाली नारायणी नदी की जलधारा में गैनही ड्रेन के जीरो पॉइंट से दो सौ मीटर की दूरी पर स्थित बांध रेनकट और रैट होल में लगभग बीस मीटर कट जाने की वजह से कुशीनगर के दर्जनों गांवों के खेतों में खड़ी फसल जो है जलमग्न हो गई है। अधिकारियों ने सूचना मिलते ही आनन फानन में बांध को बंद करने के लिए मिट्टी की बोरियां डालकर मजदूरों को लगाकर भराव का काम शुरू करा दिया। अब इस मौके पर पहुंचे एस डी एम आशुतोष ने बताया कि बांध कटने की सूचना पर पी डब्ल्यू डी और राजस्व विभाग के अधिकारियों और कर्मचारियों को लगाकर बांध के कटाव को भराने का काम चल रहा है। जल्द ही बांध का मरम्मत कार्य पूर्ण करा लिया जाएगा। पूरी रिपोर्ट देखिए।
यहाँ पर फसल की क्षति ज़्यादा होने की संभावना थी, जो समीपस्थ गांव है जैसे मदनपुर सुखरौली है, सिसवा वाला क्षेत्र है, लेकिन रिसाव हो रिसाव के बाद ही पानी जो है उस पर टीम लगी, राजस्व विभाग और जे ई साहब की टीम जो बाढ़ खंड की टीम है, और रिसाव होने से पहले टूट मतलब टूटने से पहले इस पर नियंत्रण पा लिया गया। मरम्मत का कार्य अभी जारी है और आज शाम तक चांसेज हैं कि लगभग पूरी रिकवरी हो जाएगी।
सर, आपको क्या लग रहा है, मतलब ये किस रीजन से हुआ? क्या विभाग जो बाढ़ खंड विभाग है वो इस पर ध्यान नहीं दिया? ग्रामीणों का ये कहना कि हमने पहले सूचना दी थी, तो क्या लगता है आपको सर?
नहीं, जब सूचना दी गई तब से टीम एक्टिव है, यहाँ वाली टीम भी एक्टिव है और महाराजगंज वाली भी। तो रिसाव की ज़्यादा जो सूचना मिली थी उसके बाद ही दोनों विभाग एक्टिव हो गए थे और रिसाव की वजह से जो क्षति होने की संभावना थी या बाढ़ कट बंध कटने की संभावना थी उसको रोक लिया गया।
और जैसा कि आप कुशीनगर, महाराजगंज, बलिया, देवरिया तमाम जगहों से raftaar media की रिपोर्ट निरंतर देख रहे हैं। और raftaar media ने पहले भी चेताया था बाढ़खंड को कि अगर समय रहते कार्य नहीं होंगे तो निश्चित रूप से बड़ा नुकसान होगा, और वही स्थिति आज यहाँ पर देखने को मिली है। raftaar media की खबर का असर एक बार फिर से होता हुआ दिखाई दे रहा है। हमने पहले ही चेताया था कि बाढ़ से पूर्वांचल को बचाना है और हम तमाम बंदों पे जाके खबर को कवर कर रहे थे। मैं इस वक्त कुशीनगर जनपद के खड्डा खड्डा तहसील के जीरो नंबर बंदे पे हूँ और दो सौ मीटर की दूरी पर चंदा के समीप यह बंदा जो है आप देख सकते हैं कटा हुआ है। दो दिन हुए कटे हुए। अभी हालांकि जो राहत कार्य है वो जोरों से जारी है, लेकिन अगर हम बात करें तो यहाँ पर जो बाढ़ खंड की अनियमितता है, जो बाढ़ खंड की शिथिलता है, वो देखने से ही बनती है, क्योंकि इस तरह के काम जो है, इस तरह के काम हर वर्ष कागजों में कर दिए जाते हैं, पैसे उन काम के एवज में उठा लिए जाते हैं, लेकिन ये काम धरातल पे अगर होते तो निश्चित रूप से ये स्थिति आज नहीं होती। इतना ज़्यादा कटान है, ये तो कहिए कि समय रहते ग्रामीणों ने अधिकारियों को चेता दिया और ये कटान होने से बच गया, नहीं तो स्थिति कुछ और होती। हमारे बीच में यहाँ के जो स्थानीय लोग हैं हम उनसे बात करते हैं और ये जानने की कोशिश करते हैं कि क्या कुछ घटनाक्रम रहा और कितना नुकसान होता। क्या नाम है आपका?
संदीप श्रीवास्तव।
यहाँ पर जो पीछे ये कटान हुआ है, इसका इसका दोषी आप किसे मानते हैं और क्या कुछ पूरा घटनाक्रम रहा है?
ये जो कटा नहीं हुआ है, ये अधिकारियों द्वारा जो है मिलीभगत साजिश के तहत, उनकी लापरवाही के तहत ये कटा हुआ है।
ऐसा नहीं है, ग्रामीण पहले ही बताते चले आ रहे हैं कि यहाँ पर रेनकट हो रहा है, लेकिन प्रशासनिक अधिकारियों ने बिल्कुल ही ध्यान नहीं दिया, क्योंकि कहीं ना कहीं हम लोग अधिकतर देखते चले आ रहे हैं, प्रत्येक साल देखते चले आ रहे हैं कि बरसात हुई नहीं, थोड़ी सी नदी में पानी बढ़ी नहीं कि हम लोग का कहीं ना कहीं बंधा हमेशा कटता है। ये अधिकारी साल भर एकदम बैठे हुए रहते हैं और ये इंतजार करते हैं कि ऐसी सिचुएशन आए ताकि इनको जो है फ्लड के नाम पर, आपदा के नाम पर कमाने का एक अवसर प्राप्त हो।
अभी यहाँ पर एस डी एम आए हुए थे, उन्होंने यहाँ पर निरीक्षण भी किया, और लेकिन जो यहाँ के अब मुख्य अभियंता हैं बाढ़खंड के, वो कहीं नहीं दिखाई दे रहे हैं आपको।
कटा हुआ था, एक दिन में वो नहीं कटी थी और ये भी आज एक दिन में नहीं कटा है। ये धीरे धीरे जब रेनकट होता है, धीरे धीरे जो है रैट होल होता है और इनका काम होता है, इनके पास एक बजट होता है कि ये जब बरसात अभी न शुरू हो, नदी में पानी ज़्यादा ना हो, उस समय ये उसको सही कराएं। लेकिन ये कुछ नहीं करते हैं। ये लोग चाहते हैं कि ये बंधा कटे, ग्रामीण फसल सब बर्बाद हो और उस समय इसको बनवाने के नाम पे करोड़ों रुपए वारे न्यारे हों।
हमारे बीच में यहाँ के और भी कुछ लोग हैं। क्या नाम है आपका?
आनंद कुमार सिंह।
आनंद जी, यहाँ पर ये जो घटनाक्रम हुआ है इसको आप कैसे देखते हैं?
देखिए, बुधवार की सुबह ही पानी गैनही ड्रेन में जाना शुरू हो गया पानी का, लेकिन विभागीय विभागीय अधिकारियों का लापरवाही है। वो लोग देर शाम जागृत हुए, तब तक पानी गैनही ड्रेन में बहुत से ज़्यादा रिसाव होने लगा और बंधा धंस गया। और बंधा धंसा उसके बाद भी ये लोग दिन रात रात में महाराजगंज और कुशीनगर खेलते रहे। महाराजगंज के आला अधिकारी मौजूद रहे, लेकिन कुशीनगर के उस रात न बाढ़खंड के एक्सियन आए, न एस डी ओ आए, न जे ई आए। हम लोग ग्यारह बारह बजे तक यहाँ रात को हम लोग मौजूद थे, लेकिन कोई अधिकारी नहीं दिखा।
तो आपको क्या लग रहा है कि इसमें मतलब जो गलती है, जो जिम्मेदार है वो बाढ़खंड दिखाई दे रहा है क्या?
जी एकदम बाढ़खंड की ही गलती है। जब दिन में सूचना मिल गई तो वो लोग काम क्यों नहीं किए?
और कभी यहाँ पर अभियंता जो है वो दिखाई दिए इस दौरान?
नहीं, अभियंता तो कल से दिख रहे हैं। अभियंता कल आए थे, एस डी ओ साहब भी आए थे, जे ई साहब भी बाढ़खंड के आए थे।
तो अब क्या लग रहा है कि बाढ़खंड को किस तरह से काम करना चाहिए? ये काम आप लोगों के हिसाब से ठीक हो रहा है कि इसमें भी कुछ और आ, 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 मतलब उन्नति की आवश्यकता है?
काम तो हो रहा है, लेकिन काम में तेजी नहीं होने से अगर नदी का जल स्तर बढ़ा तो जो काम हो रहा है, जब पानी पानी ऊपर होगा तो ये जो काम हो रहा है अभी बोरियां धस जाएंगी और फिर यह बंधा जो एक दो मीटर बचा है वो अभी टूट जाएगा।
कहने का मतलब ये है कि यहाँ के जो लोग हैं उनका ये कहना है कि आपदा में अवसर यहाँ के जो अधिकारी हैं वो देख रहे हैं। ये जो चंद बोरे लगाए गए हैं ये बोरे टूट जाएंगे, गिर जाएंगे फिर से, और फिर जो है नए तरीके से नया जो है बजट वो आवंटित होगा। हालांकि uttarpradesh सरकार ने और uttarpradesh के जो जल शक्ति मंत्री स्वतंत्र देव सिंह ने जो है दोनों हाथ खोल दिए हैं, लेकिन जो बाढ़खंड के अधिकारी हैं वो सुधारने का नाम नहीं ले रहे हैं। हमारे बीच में एक और युवा है, उनसे बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
जी, मेरा नाम विनय विनय कुमार सिंह है।
विनय जी, यहाँ पर जो पूरा घटनाक्रम हुआ है उसके विषय में जरा बताइए।
घटनाक्रम यही है कि जैसे बुधवार को सुबह ही रिसाव होना शुरू हो गया था, तो यहाँ पे मौके पे जो किसानी करने के लोग आए थे उनके द्वारा सूचना मिला। हम लोग आला अधिकारियों को सूचित किए, लेकिन अधिकारी समय से पहुंचे नहीं। देर शाम को कुछ लोग आए और रात में आखिर साढ़े दस बजे लमसम ये बंदा धंस गया। रात में हम लोग ग्यारह साढ़े ग्यारह बजे तक थे, सूचना दिया गया। उसके बाद आला अधिकारी अगले दिन से थोड़ा सा काम शुरू हुआ है, लेकिन काम शिथिलता है, कहीं ना कहीं संतुष्टिजनक नहीं है।
संतुष्टिजनक नहीं है, तो ये हाल है बाढ़ खंड का। आप अंदाज़ा लगा सकते हैं जो स्थानीय लोग हैं वो पूरी तरह संतुष्ट नहीं है। उनका ये कहना है कि ये जो काम हो रहा है, ये काम एक बार फिर से मैं दिखाना चाहूँगा कि इस ये जो काम है सिर्फ कोरम पूर्ति का काम है, आपदा में अवसर अवसर तलाशने का काम है। जो अधिकारी हैं वो पूरी तरह से अगर एक वर्ष तक जागृत रहते तो निश्चित रूप से इस तरह की घटनाएं नहीं होती। तमाम रैन कट, रैट होल जो है इस बंदे पे आपको दिखाई देंगे, लेकिन फिर भी जो अधिकारी हैं वो कभी शायद ही अपने केबिन से निकलकर इन जगहों पर आने की कोशिश करते होंगे या फिर यहाँ पर यहाँ के जो लोग हैं उनकी सुधि लेने की कोशिश करते होंगे। हालांकि इस बंधे के कटने से तमाम जो फसलें हैं वो फिलहाल अभी नुकसान होती हुई दिखाई दे रही हैं और अगर इसी तरह काम चलता रहा तो निश्चित रूप से आगे आने वाले दिनों में और भी नुकसान हो सकता है। वीडियो जर्नलिस्ट राहुल के साथ प्रदीप आनंद श्रीवास्तव, raftaar media, कुशीनगर।